नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल हेल्थ भारत में आज की वीडियो में मैं गर्वा वस्ता के बाद बने स्टेच मार्क को दूर करने के घरेलू उपायक बताने वाली हूँ तो आईए वीडियो शुरू करते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सबस्काइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप देख पाएं आपको बजार में स्टेच मार्क को दूर करने के लिए बहुत सारी दवाईयां और किरी मिल जाएगा लेकिन अगर आप कैमिकल प्रोडेक्ट का इस्तमाल नहीं करना चाते हो तो कुछ घरेलो उपाएं हैं जिनके इस्तमाल से आप स्टेच मार्क की प्रोबलम को दूर कर सकते हैं प्रेगनेंसी के बाद ओर्तों को बापस अपने पुराने अकार में आने में काफी टाइम लग जाता है अगर डिलीवरी नॉर्मल हुई है तो बापस शेप में आने में थोड़ा समय लगता है लेकिन अगर delivery operation से हुई है तो shape में आने में काफी वक्त लग जाता है गरवावस्ता के दोरान ओरतों के शरीर में अंदरूनी रूप से तो परिवर्तन होते ही हैं साथ ही उपरी रूप से भी कई परिवर्तन हो जाते हैं उन्हीं में से एक है stretch mark आईए इसके घरेलों उपाई दिखते हैं कैस्टर ओइल कैस्टर ओइल इसकीन से सम्मंदित बहुत से बिमारियों के लिए फाइदेमन होता है डार्क स्पोर्ट्स, एच स्पोर्ट्स, रिंकल, फाइन लाइन्स, मोल्स और stretch mark को दूर करने में कैस्टर ओइल बहुत असरदार होता है कैस्टर ओइल बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है इसलिए उसकी कुछ बूंदे हाथ में लेकर stretch mark पर 15-20 मिनट तक मसाज करें अगर आप circular motion में मसाज करेंगे तो यह ज़्यादा फाइदेमन होगा इसके बाद stretch mark को cotton के कपड़े से ढख ले इसके बाद एक बोतल में गरम पानी लेकर उस जगे पर सिकाई करें ऐसा करने पर stretch mark दूर हो जाएंगे अंडे का सफेद भाग अंडे के सफेद भाग में परियाब्त मात्रा में प्रोटीन होता है जो सकीन की दरारों को भरने में काफी असरदार होता है अंडे का यह सफेद भाग एक तरह से जादू का काम करता है यह सकीन को दोवारा बनाने में मदद करता है अंडे की सफेद भाग को stretch mark पर दिन में 2-3 बार मले ऐसा करने पर कुछ ही दिनों के अंदर आपको असर दिखने लगेगा कोकोवा बटर कोकोवा बटर का इस्तमाल करके भी आप stretch mark को दूर कर सकते हैं दिन में कम से कम 2 बार कोकोवा बटर से stretch mark वाली जगह पर मसाज करे इससे ना केवल stretch mark दूर होगा बलकि ये skin को लचीला भी बनाता है लेकिन एक बात का ध्यान रखे कि रात को सोने से पहले और सुबह नहने के बाद ही कोकोवा बटर लगाएं ताकि बटर का मॉस्चुराइजर बना रहे इसकिन से जोड़ी बहुत सी बिमारियों के लिए इलोवेरा काफी असरदार होता है इलोवेरा में कई ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो stretch mark को दूर करते हैं इसमें मुझूद तत्व cells को बनने में मदद करता है जिससे skin बहुत जल्दी recover हो जाती है जादा जल्दी असर पाने के लिए आप एलोवेरा के जूस को भी पी सकते हैं एलोवेरा का जूस भी काफी फाइदिमन होता है शहद कोटन की कपड़े से शहद की कुछ बूंदों को stretch mark पर लगाएं इससे काफी फर्क पड़ता है शहद लगाने के बाद जब यह सूख जाए तो इससे गरम पानी से साफ कर ले आप honey scrub का भी इस्तमाल कर सकते हैं यह भी stretch mark को हटाने में मदद करता है दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को like और share करें ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करें मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखे